आगरा के चिपिटोला इस्थित श्री का जराट चंद्र प्रभु दिकमर जैन मंदिर में 10 वा 11 फरवरी को वेदी, शुद्धी एवं जिन्बिम इस्थापना महुसव सानन्द संपन हुआ पटाच्वारी श्री गे साकरजी माहराज इस ससंग के सानिध में 10 एवं 11 फरवरी के मध्ये वेदी, शुद्धी एवं जिन्बिम इस्थापना महुसव का एचन किया गया यह कारिक्रम आगरा के चिपिटोला इस्थित रकाब गंज थाने की पीछे श्री 108 चंद्र प्रभू दिगंबर जैन मंदिर में हुआ दस फरवरी को कारिक्रम के शुभारम प्रभू अभिश्रीक के साथ किया गया इसके बाद सौभागी शाली परिवारों ने ध्वजा रोहन किया प्रभू की मूलनायक भगवान के समक्ष विधान मंदल की रचना की गई जिसके समक्ष श्रावक्ष राविकाओं ने विधान पूजन कर अरगे अरपित किये इस अवसर पर भक्तों ने आचारी श्री गेसागरजी महराज की श्री चरणों का प्रक्ष शालन कर आशिरवाद प्राप्त किया संध्या की बेला में संगीत मैं लहरियों पर भक्तों ने प्रभु भक्ती की हाथों में दीपत लिये सभी ने प्रभु भक्ती का जम कर आनंद लिया 11 फरवरी को सबी जिन प्रतिमाओं को विधिवत मंदिर में बनी नवीन वेदियों में विराजमान किया गया इसके बाद अपने उद्गार व्यक्त की शिपीटोले वालों ने दी और एक प्रतमाओं पंडिजी ने दी जिसका उनको परवारी जनों को बहुत-बहुत साधूबाद और ये दो दिन का प्रोग्राम सानंद संपन्न हुआ निर्मल सदन मंदिर में बहुत सादन संपन हुआ पहले दिन सभी ने मिलकर के यागमंडल विधान करवाया किया और बहुत भक्ती पूर्वक नत्य पूर्वक सभी ने आनंद लिया उसके बाद रात को आरती और सांस्क्रति प्रोग्राम भी हुए और आज सुबह से सभी बहुत बहुत आनंद आया आज दोनों ही प्रत्मा जो कि इतने दिनों से पंच कल्याड़क के बाद इस्थान नहीं मिला था आज उनी दोनों प्रत्माओं को अपने इस्थान पर इस्थापित किया प्रतिष्ठा चारे ने बहुत अच्छा विधान करवाया सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद साथ हुआ इस मौके पर विश्वशांती महायग भी किया गया हवन पूजन में आहुतियां देकर सभी ने सर्वकल्यान की भावना भाई जैन फोकस के लिए छिपिडोला आगरा से शुभम जैन की रिपोर्ट